वो कौन है? वो वही कस्टमर है सर जिसकी at least seventy thousand to one lakh rupees की इनकम है, वही Solar को अफोर्ड कर पा रहा है। उसको सब्सिडी की ज़रूरत ही नहीं है। राजस्थान जैसे स्टेट में जहाँ आठ से नौ रुपये पर यूनिट है, उसको आपको सब्सिडी देने की ज़रूरत क्या है? ये देखा जा रहा है कि कुसुम योजना देख लो आप, उसमें भी टारगेट नए कस्टमर्स को किया जाता है। एक किसान जिसको यही नॉलेज नहीं है कि उसकी वाइबिलिटी कितनी है प्रोजेक्ट्स की, कि तीन रुपये चौदह पैसे या आप जो भी रेट कर देते हो ढाई रुपये, उसमें उसकी वाइबिलिटी नहीं आ पा रही है। वो बंदा प्लांट लगा रहा है, पीपीए साइन होते हैं, डेढ़ सौ डेढ़ सौ लोग करवाते हैं, लेकिन आखिर में कुछ मिलता ही नहीं है। आप solar rooftop सब्सिडी में भी देखो, हर साल नया वेंडर आता है। एल वन जो रेट कोट करता है, क्या आपने कभी देखा है कि वो दूसरे टाइम रिपीट हुआ हो?
वो तो खत्म हो जाता है।
कभी ऐसा नहीं होता सर।
सर देखिए, अभी जो आपने क्वेश्चन किया कि भाई या तो इसको सब्सिडी को ख़त्म कर दें या हम ऐसा मतलब वो ऐसा कोई प्रपोजल बना के क्यों नहीं देते हैं मिनिस्ट्री में, तो एक तो चीज़ वैसे अभी आप लोगों को शायद पता भी होगी मेरे ख्याल से, मैं फिर रिपीट कर देता हूँ कि चूँकि केंद्रीय कैबिनेट से ये डिसीजन हुआ था कि जो रूफटॉप की स्कीम्स हैं उनका डीलिंग डिस्कॉम्स करेगा, ठीक है ना, तो वो स्टेट नोडल एजेंसी नहीं करके वो डिस्कॉम्स को दे दिया गया है। हालांकि वो उसके पीछे उनका जो मंतव्य था वो यही था कि भाई चूंकि सारी चीज़ें उनसे रिलेटेड हैं, बेसिकली वो अगर rooftop किसी को लगाना है तो वो कितनी कैपेसिटी का लगेगा, कितनी उनकी ट्रांसफार्मर की कैपेसिटी है जहां वो लग रहा है उसके हिसाब से उसको एनओसी इशू होनी है या और भी तरीके की क्लियरेंसेज उनको मिलनी है, तो मेजरली सारा इशू उनसे रिलेटेड था। तो हमारे जब हम लोग डील कर रहे थे इस चीज़ को तब ये थोड़ी सी प्रैक्टिकली समस्या आ रही थी, तो वहाँ इस चीज़ का मंतव्य रखते हुए उन्होंने डिस्कॉम को हैंडल करने के लिए ये स्कीम दे दी है। तो अब ये हो रहा है बेसिकली कि उस सब्सिडी का जो पैसा आप अभी जैसे उन्होंने भी हमारे एमडी साहब ने भी, ढाका साहब ने भी अभी ये कहा था कि बेसिकली इशू यही आ रहा है कि अब क्या हो रहा है कि वो जो सब्सिडी रूट हालांकि उन्होंने डिस्कॉम ने हमें करने के लिए दे दिया इस डिसीजन के बाद भी, because के वो आरआरईसी इस पुराने काम के लिए एक्सपीरियंस्ड है, rooftop की वो स्कीम्स पहले भी देख रहे थे हम लोग, तो इसलिए वो डिसीजन हो गया। और वो अब दिक्कत ये हो रही है कि वो सब्सिडी पहले तो आती है डिस्कॉम में, डिस्कॉम से फिर आरआरईसी को देते हैं, और वो डिस्कॉम के पास नहीं आ पा रही है तो वो हमारे पास भी नहीं आ पा रही, क्योंकि डिसबर्स हमारे थ्रू होनी है, because we are dealing with that. वो चूंकि डिस्कॉम ने हमें हैंड ओवर करी थी, ओरिजिनली उन्हीं को करना है वो काम। जैसे अब हमने भी क्या है इस चीज़ को उधर ट्रांसफर करवा दिया है, तो अब now totally discoms are free और वो उनको ही देखनी है डायरेक्टली एमएनआरई के कंट्रोल में।
क्योंकि मेरी सर आप ऑफिशियल लोगों से यही रिक्वेस्ट है इस चीज़ को लेकर, जैसे मैं पंजाब में काफ़ी टाइम से, मैं बेसिकली हूँ राजस्थान से, लेकिन यही 2014 के अंदर क्योंकि यहाँ काफ़ी इश्यूज थे सब्सिडीज़ को लेकर, मैं राजस्थान शिफ्ट हो गया था एंड मेरी कंपनी राजस्थान, हिमाचल एंड जयपुर को भी कवर करती है। तो राजस्थान, आप पंजाब में भी देखेंगे तो वहाँ पर जो प्राइजेस आए थे पिछले दो साल जब पीएसपीसीएल के पास में गया था, कोई भी वेंडर काम नहीं करता था। तो पंजाब के कस्टमर को एक यही चीज़ पता है कि कोई सब्सिडी में लगाता ही नहीं है, तो उसकी रिक्वायरमेंट ही बन गई थी, क्योंकि उसको आठ से नौ रुपये पर यूनिट देना पड़ता है, तो वो लगा ही रहा था, उसको सब्सिडी की ज़रूरत ही नहीं थी। तो हमने ये देखा है कि कंज्यूमर को सब्सिडी की ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी ये इस तरीके के टेंडर्स इनवाइट किए जाते हैं।
देख बिल्कुल
आज आप दो साल से राजस्थान में भी देखेंगे तो दो साल से डेली अखबारों में खबर तो आती है सब्सिडी की।
नहीं, दे
देखिए, मैं, मैं आपको इसका जवाब देता हूँ। पहला जो आपका सवाल था ना, वो ये था कि भाई रूफ टॉप में हम गुजरात के कंपैरिजन में कहीं नहीं। सबसे पहले तो जब हम रूफ टॉप की बात कर रहे हैं तो वहाँ पे सब्सिडी का पार्ट तो बहुत छोटा है, क्योंकि वो तो आ गया आप रेजिडेंशियल पे। आप सी एंड आई में भी देखो, सब में देखो। अब जैसे अभी सुनीत सर ने बोला कि भाई ये डिस्कॉम को हैंडओवर कर दिया गया, ये एमएनआरई ने अच्छा समझ के किया, उनको ऐसा लगा कि अच्छा कर रहे हैं, लेकिन ये एक्चुअली उन लोगों को दे दिया है जो ये चाहते नहीं है कि Solar हो। मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, अभी एआरआर आप अगर आरईआरसी की साइट पे देखो, एनुअल रेवेन्यू रिक्वायरमेंट, अ, इनका डिस्कॉम्स का, आपको पता है उसमें Solar के सारे पॉजिटिव पॉइंट्स उन्होंने लिख रखे हैं। उन्होंने कहा है कि रूफ टॉप से हम 600 एम यूज का आरपीओ मीट करेंगे। उन्होंने, उन्होंने फीडर का डिटेल दिए हैं, उन्होंने दिया है कि लॉसेस जब फीडर लेवल पे बताए हैं तो जेवीवीएनएल के कुछ फीडर्स ऐसे हैं, मैं आपको बताऊं, जहां पे निगेटिव में लॉस है। अब बोला गया कि भाई फीडर लेवल पे आप 5% के अंदर ही लॉस रखोगे। जेवीवीएनएल के कुछ फीडर्स हैं जहां पे लॉस माइनस में है, रीजन कि वहां पे इंडस्ट्रियल Solar लगा हुआ है, उनको पैसे तो देते नहीं है, पावर तो एक्सपोर्ट हो रही, वो कहीं तो जा ही रही, बिक रही, तो जो लॉस है वो माइनस में। ये सब चीजें जानते हुए भी ये एआरआर पढ़ने से पहले तो मैं ये सोच रहा था कि डिस्कॉम को ये चीज़ें समझ में नहीं आ रही, मतलब वो ये समझ नहीं रहे जो मैंने बोला ना कि भाई आप इनको साथ में रखो, आप इनको फायदा है। डिस्ट्रीब्यूटेड जनरेशन से हमेशा ही फायदा है डिस-, डिस्कॉम, डिस्कॉम को। आपको सिस्टम अपग्रेड नहीं करना, कुछ नहीं करना।
लेकिन वो अब उनकी मंशा है कि भाई इसको कैसे बढ़ावा देना है, नहीं देना है। इसके अलावा मैं एक चीज़ और आपको बताऊं, एक तो ये चीज़ हो गई डिस्कॉम की जो कर रहे हैं, दूसरा अवेयरनेस की जो बात है ना, अब आप चूंकि सब्सिडी की आपने बात की, अगर आप गुजरात का देखोगे तो उन्होंने अवेयरनेस कैंपेन इस तरह के चलाए जो तो एक, अ, कोई नई कंपनी आती है ना जिसको बहुत ज़्यादा फ्रॉड करके भागना होता है, वो एकदम से बोलती है भैया चार सौ निन्यानवे में मोबाइल बुक करवाओ, वैसे वाला होता है ना, उस लेवल के हर चैनल पे उनके, अ, अवेयरनेस कैंपेन है, रेडियो, टीवी और, अ, व्हाट्सएप, मिस्ड कॉल, हर तरह से आप, तो वो अवेयरनेस कैंपेन है। उसके अलावा अब आते हैं टेक्नोलॉजी पे, उनका वेब पोर्टल पूरी तरह से तैयार है। उनके यहाँ तो जब लॉन्च होता है ना वो पहले दिन ही बुक हो जाता है, हाउसफुल।
Exactly sir, single window clearance है उससे।
तो आप, तो आप, तो आप राजस्थान में आप बोल रहे हो कि भाई है, आप अगर आप सभी सब्सिडी तो एलओए मिल जाएगा हम लोगों को कुछ दिन बाद, तो आप रज-, आप कहाँ पे उसको रजिस्टर करोगे? अभी तो यूनिफाइड वेब पोर्टल ही नहीं है। अगर वेब पोर्टल नहीं, आपको तो फाइल लेके जाना पड़ेगा अजमेर डिस्कॉम और जयपुर डिस्कॉम में, ये सारी चीजें।
नहीं, या, यादव जी थोड़ा सा मैं आपको इनका क्वेश्चन ये नहीं था, इनका क्वेश्चन ये था कि सब्सिडी क्यों दे रहे हैं हम, इसको सब्सिडी को बंद कर देना चाहिए।
Exactly
ये देख लीजिए, डेफिनेटली ये क्वेश्चन स्टेट्स का नहीं है, ये क्वेश्चन सेंट्रल का है। और इस पर्टिकुलर मैटर में कई बार मेरी खुद जब मैं एमएनआरई या मिनिस्ट्री में बैठता हूँ बातचीत हुई है, डेफिनेटली अभी तक इसका कोई एजेंडा नहीं हुआ है, कोई इस मैटर के लिए ऑफिशियली मीटिंग नहीं बुलाई गई है। एक सिर्फ नॉर्मल एक बातचीत का हिस्सा रहता है ये, जब भी एमएनआरई में सेक्रेटरी साहब या मिनिस्टर साहब के साथ हम बैठते हैं तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो भारत सरकार को एक पब्लिक इमेज के लिए करनी पड़ती हैं। जहाँ पे अब आप कहेंगे कि सब मनरेगा क्यों चल रहा है, लेकिन चल रहा है।
बट एटलीस्ट सर ये सक्सेसफुल भी तो नहीं हो पा रही।
नहीं, मैं देख अगली क्या सक्सेसफुल कोई फर्क नहीं पड़ता। दे, देश में पॉलिसियां सक्सेस की वजह से नहीं बनती है, मास की वजह से बनती हैं, वोट बैंक की वजह से बनती हैं, और भी बहुत सारी चीज़ें रहती हैं। हर पॉलिसी के पीछे फाइनेंशियल वजह नहीं होती है। पॉलिसी सरकार अपने सरकार को मेंटेन करने के लिए बनाती है और उसको हर तरह के चेहरे दिखाने पड़ते हैं देश के अंदर, राज्य के अंदर और दुनिया के अंदर। तो ये पॉलिसी उसी का एक हिस्सा है। लेकिन मेरे को उम्मीद है कि थोड़े बहुत टाइम में जिस तरीके से बातचीत चल रही है, इसके एक दूसरे रूप में इसको शायद रेजिडेंशियल सब्सिडी से इसको हटा दिया जाएगा बड़ी जल्दी। लेकिन हो सकता है अभी कुछ साल तक तो रहेगी, लेकिन हम इसके नेक्स्ट रूप में भी बातचीत कर रहे हैं, जो हमने ऑलरेडी प्रपोजल दिया है सरकार को कि इसको हम फाइनेंशियल rooftop को सब्सिडी, मतलब रेजिडेंशियल rooftop को सब्सिडी से हटा के, लेकिन एक रेगुलर फाइनेंस का सिस्टम बना दें इसको। रेगुलर फाइनेंस का सिस्टम मायने ये रहता है कि आज जैसे कि आज इसको हम एक तरीके से मान लीजिए एक नॉर्मल आपके एफएमसीजी या रूटीन आइटम की तरह इसको कर दें। जैसे कि आप एक मार्केट में जा रहे हैं, किसी भी शोरूम पे जाते हैं, आपको दस हज़ार रुपये का फ्रिज लेना है, आपने सिर्फ पाँच सौ रुपये दिए और आपको कोई भी कंपनी फंड कर देगी और आपके बारह महीने, अठारह महीने, चौबीस महीने की किस्तें बन जाती हैं। हम कोशिश ये कर रहे हैं कि आम आदमी के लिए इसको उस ईज ऑफ सिस्टम तक लेके चले जाएं जहां पे आपको ये सब्सिडी से ज्यादा फाइनेंस का फायदा हो जाए।
आपको बैंकों के पास नहीं जाना पड़े, आपको solar system लगाना है तो मेरे ख्याल से सरकार पॉलिसी इस तरह की बनाने की तैयारी कर रही है कि अगले पाँच साल में आपको solar system बिग बाजार जैसी जगह में बड़ी इजीली मिल जाएंगे। आप जाइए, आप सिर्फ अपना पाँच परसेंट दस परसेंट दीजिए और आपके घर पे लग जाएगा।
हाँ, मतलब रिलायंस आ जाएगा, <laughs> रिलायंस लगाएगा सबके घर में जियो की तरह। यार, अब अपन थोड़ा सा भाई, आ, यहाँ तक हम पहुँचे, थोड़ा सा आगे और जाते हैं कि भाई, आ, और इंस्टॉलेशंस होंगे, अच्छा होगा, रिन्यूएबल में हम अच्छा करेंगे। हमारे साथ हिमांशु जी हैं, ये, आ, कार्बन क्रेडिट्स और इस पे, आ, काम करती है इनकी कंपनी। अब ये क्या है, बहुत सारे लोगों का सवाल है, हम भी सुनते आ रहे हैं क्योटो प्रोटोकॉल से लेके आज तक, वो सीडीएम से लेके अभी तक कार्बन क्रेडिट्स और कार्बन एक्सचेंज और क्या होगा क्या नहीं, लेकिन वो क्लैरिटी नहीं है। तो आप अभी से लेके आगे कुछ टाइम तक क्या फ्यूचर होने वाला है, कैसे इसको क्या करें, मतलब आप इस तरह से बताइए कि सब मैक्सिमम ऑडियंस एकदम नई है, उनको कुछ भी नहीं पता है।
डेफिनेटली uh, अभी मैं, क्योंकि कार्बन रेवेन्यू अभी तक कंसिडर ही नहीं हुआ इस डिस्कशन में, और हम रेवेन्यू स्ट्रीम्स की बात कर रहे हैं solar power plants की, तो काफ़ी मेरे लिए you know surprising था, लेकिन चलिए आगे बढ़ते हैं।
इसीलिए था कि मैंने बोला ना किसी को पता नहीं है। <laughs> आप बताओ, अब आगे से कंसिडर करेंगे उसको।
बिल्कुल। So good morning everyone and thank you EQ for organizing such a lovely event. And, uh, my name is Himanshu and I am representing EKI here. और हम लिस्टेड कंपनी है and, uh, we are there in the market from past 14 plus years and, uh, acquiring 90% of the market share in India and 35% in globally. Basically मैं बेसिक चीज़ समझाता हूँ कि जो Paris agreement and Kyoto protocol हुआ वो ये देख के हुआ कि काफ़ी डेवलपमेंट हो रहा है मार्केट में और उसी के साथ पॉल्यूशन भी बढ़ रहा है, ठीक है। तो पॉल्यूशन कंट्रोल करने के लिए energy, energy is the main, uh, base of you know development of any country. Energy का रिक्वायरमेंट हमेशा रहेगा, लेकिन थर्मल से लोग जो एनर्जी यूटिलाइज कर रहे थे वो हमारे एनवायरनमेंट को पॉल्यूट कर रही थी, राइट। फिर तब इतनी टेक्नोलॉजी अफोर्डेबल भी नहीं थी। Solar आज की डेट में, आज से 10 साल पहले जाइए उसका क्या रेट था और आज मॉड्यूल का क्या रेट है, सब पूरी दुनिया जानती है, ठीक है। फिर उस टाइम पे इन लोगों ने कार्बन फाइनेंस की सुविधा निकाली, देसी भाषा में कार्बन फाइनेंस की सुविधा निकाली, जिसमें इनका ये कहना था कि आप प्रोजेक्ट लगाओ, हम आपको एक रेवेन्यू के तौर पे, एक कार्बन फाइनेंसिंग के तौर पे एक एडिशनल रेवेन्यू स्ट्रीम देंगे, जो कि आप हर टन जो सी ओ टू एक टन आप जो साल में रिड्यूस कर रहे हो वो एक कार्बन क्रेडिट बनाती है।
टेक्निकली एक megawatt hour is equals to one carbon credit technically. तो उसका हम कुछ ना कुछ आप, आप वो ट्रेड कर सकते हो, वो एक कमोडिटी आ जाती है, वो आप ट्रेड कर सकते हो इंटरनेशनल मार्केट में, जिसकी वजह से आपको एडिशनल रेवेन्यू मिलता है। तो आप जैसे लो बिडिंग की प्रॉब्लम है, ठीक है, और मॉड्यूल की अवेलेबिलिटी की प्रॉब्लम है, बहुत चीज़ें हैं जो कि ये, ये एक पर्टिकुलर, पर्टिकुलर एरिया बहुत चीज़ें मतलब उसकी आंसर हो, आंसरेबल हो जाएगा, मतलब लोगों के लिए अफोर्डेबल हो जाएगा। काफ़ी डेवलपर्स हमारे इंडिया में, आउटसाइड इंडिया इस चीज़ को ऑलरेडी रेवेन्यू स्ट्रीम कंसिडर कर रहे हैं। जो हमारे बड़े I P Ps हैं इंडिया में वो ऑलरेडी काम कर रहे हैं, बट ई पी सी के पार्ट पे अभी भी ये अनटच्ड है। मैं बेसिकली ई पी सी बैकग्राउंड से ही हूँ और मैं इसे इस इंडस्ट्री में रिसेंटली आया हूँ, तो मैंने देखा कि ई पी सी प्लेयर्स को अभी इन सब के बारे में इतना नॉलेज नहीं है और वो इतना आते भी नहीं है इस इंडस्ट्री में, because उनको लगता है कि बहुत इतना माथापच्ची कौन करेगा इन बिल्कुल लेमन टर्म्स में, क्योंकि डॉक्यूमेंटेशन रिक्वायरमेंट है, फिर कस्टमर इन्वेस्टमेंट है, क्योंकि I P Ps में तो उनका इन्वेस्टमेंट होता है जनरली, लेकिन यहाँ पे कस्टमर इन्वॉल्वमेंट आ जाता है। मैं बस ये बताना चाहता हूँ कि इसमें इतना कोई हेक्टिक, मतलब हेक्टिक रोल नहीं है, हेक्टिक मतलब प्रोसेस नहीं है, और हम लोग इसको ईजिली आगे ले जा सकते हैं। बेसिकली हम सारे अभी, अभी तक सुबह से इतनी टेक्नोलॉजीज़ के बारे में बात हो रही है, ग्रीन हाइड्रोजन के बारे में बात हुई, ईवी के बारे में बात हुई, इतने सारे रिफॉर्म्स आ रहे हैं। हम लोग ग्रीन हाइड्रोजन पे भी काम कर रहे हैं कि हम उनको कार्बन क्रेडिट्स कैसे दिला पाएँ। हम अभी तक इतने म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशंस के साथ इन्वॉल्व हैं, जैसे कि इंदौर म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन का जो प्लांट लगा है वेस्ट टू सीएनजी बना रहे हैं, उनका ये प्लांट पहले फीजिबली वाइबल ही नहीं था, जब से हमारे साथ वो इंडल्ज हुए, वी आर लाइक इतने अच्छे टर्म्स हो गए और इतना अच्छा रेवेन्यू बना कि वो प्रोजेक्ट इतना वाइबल हो गया that they have increase the capacity recently, और अभी अप्रैल में फिर से उनका इनॉग्रेशन हुआ एक नई कैपेसिटी के साथ। सो, वही है कि आप लोग ईपीसी प्लेयर्स प्लीज़ आगे आइए, इस, इस रेवेन्यू स्ट्रीम को भी कंसिडर करिए। हाँ, गवर्नमेंट भी सपोर्ट जैसा भी कर रही है, मैं इतना तो उसमें नॉलेजेबल नहीं हूँ, बट येस हम लोग सपोर्ट करने को तैयार हैं। जितना भी इन्वेस्टमेंट होता है रजिस्ट्रेशन का, वो स्टार्ट होता है थाउजेंड डॉलर से तीस हज़ार डॉलर की रेंज में, वो कैपेसिटी पे डिपेंड करता है, वो सारा हम करते हैं। आपको कोई इन्वेस्टमेंट नहीं करना, आपको बस डॉक्यूमेंटेशन पार्ट पे सपोर्ट करना है हमें, ठीक है। और डॉक्यूमेंटेशन भी कितना कोई हेफ्टी नहीं है कि बहुत ज़्यादा डॉक्यूमेंटेशन हम आपसे चाहेंगे, just regular thing, commissioning certificates, longitude, latitude, location of the project, some investment decisions, share holding pattern अगर है, तो ये सब बस नॉर्मल डॉक्यूमेंटेशन है जो कि ईजिली अफोर्डेबल है, आप लोग ईजिली ये सब ला सकते हो। और बाकी काम हम करेंगे, अगर आपको किसी में डिफिकल्टी आ रही है हम आपको गाइड भी करेंगे।
हमारा, हमारा रिसेंटली शेल के साथ भी जेवी हुआ है। हम, हम उस जेवी के तहत पूरे इंडिया में फॉरेस्ट बना रहे हैं। हम ऐसे फॉरेस्ट प्रोजेक्ट को फंडिंग दे रहे हैं, हम एग्रीकल्चरल सस्टेनेबल एग्रीकल्चर फार्मिंग को फंडिंग दे रहे हैं, और हम लोग मैन मेड ग्रूव्स भी डेवलप कर रहे हैं, हम सबको फंडिंग दे रहे हैं। So we are helping these projects, we are helping renewable projects as well to sustain in the long run, because uh, renewable power का रेवेन्यू काफ़ी टाइम में आता है, because long life cycle होती है। और आप अगर revenue stream as a carbon credit की रेवेन्यू स्ट्रीम कंसिडर करेंगे तो वो भी आपको बहुत हेल्प करेगा लॉन्ग रन में। बेसिकली सब, सब, सब players in the market, every player would be in the market would be you know happy with the investments they are making in the green energy development.
Thanks, thanks. अब देखो जितना, हाँ पूछो
एक क्वेश्चन है इसमें सर, आप एक चीज बताइए कि ये रेजिडेंस में इतने सारे सोलर प्लांट लग गए हैं, तो रेजिडेंस वाला भी तो सोलर प्लांट लगा ही रहा है, तो कार्बन क्रेडिट की उसको फैसिलिटी नहीं मिलनी चाहिए?
डेफिनेटली मिलती है, मिलनी, क्योंकि एक सिंगल प्रोजेक्ट जाना डिफिकल्ट होता है। तो हम क्या करते हैं सर, जैसे आप एक ईपीसी, अ, प्लेयर हैं मार्केट में, तो हम आपसे कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, ठीक है। आपके पास जैसे 5 किलोवाट, 10 किलोवाट, 50 किलोवाट, 100 किलोवाट के बहुत सारे प्रोजेक्ट हैं, तो हम वो एक प्रोजेक्ट में बंडल कर लेते हैं और हमको एक साथ रजिस्टर करते हैं ताकि to make it financially feasible. और बेन-, हाँ, प्रोजेक्ट का डिटेल, अ, प्लांट वाइज जाएगा और बेनिफिट्स भी पास ऑन अकॉर्डिंगली होंगे।
अभी ऐसा कोई एग्जांपल आपने राजस्थान में कोई सेट किया है कि भाई हमने ये कार्बन क्रेडिट किसी को दिए हैं, ऐसा कभी कुछ हुआ?
सर सारी बड़ी कंपनीज के साथ हम इन्वॉल्व हैं।
कंपनी को छोड़ दो, मैं कंपनी की बात ही नहीं कर रहा हूँ, मैं कर रहा हूँ जो सब्सिडी के अंदर पांच सब्सिडी में आरआरईसी ने इतनी मेहनत से 38 मेगावाट का प्लांट लेगा, क्या एक प्लांट भी कभी कोई रजिस्टर्ड हुआ?
सर जो भी डेवलपर है, ठीक है, तो जो भी इन्वेस्टर है उस केस में हम उनको बेनिफिट पास ऑन होता है। अब वो जो भी उसमें इन्वेस्ट कर रहा है प्रोजेक्ट में, अब जो भी जिसने भी बिड जीती है, जिसने भी इन्वेस्ट किया है, उसको बेनिफिट मिला है, और आज, आज से क्या दो दस साल से मिल रहा है।
भाई, ये अभी बड़े प्रोजेक्ट्स तक ही है, लेकिन इन्होंने ये बताया कि ये पॉसिबल है अपने तक। अब ये बात इन्होंने हम तक पहुंचाई है। हाँ पूछिए।
ये मैं इंटरवीन करना चाहता हूँ इसमें। जैसे ये जो रूफटॉप वाले प्लांट्स लगते हैं, इसके आरपीओ का जो बेनिफिट है या इस तरह के कार्बन क्रेडिट्स का बेनिफिट है, ये डिस्कॉम्स क्लेम करेंगे, डिस्कॉम क्लेम करेंगे। वो इस तरह के छोटे-छोटे
मतलब यहाँ पे अगर मैं इसी का एक सेकंड क्वेश्चन बोलूँ तो पैदा हम कर रहे हैं, 60 पैसे की ड्यूटी दे रहे हैं, डिस्कॉम अपन से वो पैसा भी ले रहा है।
हाँ।
नहीं, आप गलत नहीं, आप गलत कह रहे हैं। डिस्कॉम आपको इंसेंटिवाइज कर रहा है, आपको ग्रिड से जोड़ के आपको, आ, सस्ती पावर लेने का मौका दे रहा है। सारे, सारी चीज़ों के लिए डिस्कॉम को ब्लेम करना ठीक नहीं है।
I would, I would like to add one thing. जो आरपीओ ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई डिस्कॉम कर रहा है अपना, आरपीओ रिन्यूएबल परचेज ऑब्लिगेशन और कार्बन क्रेडिट बहुत एक थिन लाइन डिफरेंस है, लेकिन दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं।
तो आरपीओ अगर वो सेटिस्फाई कर रहा है दैट इज़ ग्रीन एनर्जी जो उनको यूज़ करनी है। और कार्बन क्रेडिट की डेफिनेशन मैंने आपको बताई, जो एक टन सी ओ टू आप जो रिड्यूस करते हो एनवायरनमेंट से, तो वो कार्बन क्रेडिट अलग है, कार्बन क्रेडिट क्लेम नहीं कर रहा है डिस्कॉम, आरपीओ ऑब्लिगेशन क्लेम कर रहा है।
अच्छा हाँ बिल्कुल बिल्कुल, वो उसको परचेज करना है, रिन्यूएबल परचेज ऑब्लिगेशन है, उसको इतना परसेंट रिन्यूएबल से लेना ही है, तो वो ले रहा है।
हाँ। हाँ, तो बाकी दोनों अलग अलग चीज़ें और उसका रेवेन्यू अलग है।
बिल्कुल सही।
आरपीओ हम आरईसी सर्टिफिकेट में भी डील करते हैं। कुछ, कुछ लोग आरपीओ ऑब्लिगेटेड नहीं होते हैं। मान लीजिए मैं आरपीओ ऑब्लिगेटेड नहीं हूँ, लेकिन मैंने प्लांट लगाया है और मैं आरईसी सर्टिफिकेट भी क्लेम कर सकता हूँ और कार्बन क्रेडिट भी क्लेम कर सकता हूँ। So both of them are slightly different things and I we would like you to get connected with us. हम पूरा ट्राई करते हैं और आगे चल के और अच्छा बिजनेस बनाते हैं।
नहीं नहीं, आपने बिल्कुल नई चीज़ बताई, अच्छी बताई है कई लोग।
एक सेकंड, एक second, one question from Nikhil
My one question that what will be the minimum requirement? Suppose I am a EPC contractor, I have say 50 consumers, है उनकी कैपेसिटी से वन मेगावाट हो गई, तो will it be eligible for you?
Definitely. So हम सर इस केस में क्या करते हैं
Now, what is the minimum capacity you require?
Sir, minimum capacity, अब हर टाइप का प्लेयर है, मिडिल मिड कैप प्लेयर है, हाई कैप प्लेयर है, ऐसा नहीं है कि सबके पास एक मेगावाट है, किसी का 500 किलोवाट भी है, ऐसा नहीं है। तो हमारे पास ऑलरेडी प्रोजेक्ट होते हैं, मान लीजिए सर का कोई प्रोजेक्ट है वो मेरे पास है और आपके पास भी है, तो हम दोनों के प्रोजेक्ट एक साथ ले जाते हैं।
That's what I am saying.
Yes.
I, see, I have say 100 projects with me.
Hmm.
So this I am talking about the residential rooftop only, right?
Hmm.
What will be your minimum capacity you will be able to handle with us?
hmm. 50 किलोवाट से हम बात बिल्कुल आराम से आगे ले जा सकते हैं।
ठीक है, 50, 50 kilowatt.
हाँ, मेरा एक्चुअली सिमिलर क्वेश्चन था and we are researching I-REC and carbon credit. मैं हम मेरा जो लास्ट कन्वर्सेशन हुआ है, I think maybe your company और other company, I don't remember, कि कार्बन क्रेडिट अभी भी टाइम लग रहा है to get access to carbon credit. I-REC is started but carbon credit में टाइम लग रहा है।
hmm.
हमारे पास वी वर टॉकिंग, हमारे पास 30 मेगावाट का एक पोर्टफोलियो है which we 50 kilowatt and above, ये हमें पता है।
Okay. हम्म, हम्म।
तो and none of this is under RPO और एनीथिंग। तो कार्बन क्रेडिट स्टार्ट हो गया?
सो बेसिकली आपका क्वेश्चन सही है और हाँ, इसमें प्रोजेक्ट लाइफ साइकिल पे थोड़ा बहुत क्वेश्चन आता है, ठीक है।
हाँ।
तो ये हम कैसे टैकल करते हैं, जितनी कैपेसिटी है उतना टाइम कम है, उतना टाइम कम लगेगा, सीधी सा इसका आंसर। जितना बड़ा कैपेसिटी पे काम कर रहे हो, क्योंकि कुछ इन्वेस्टमेंट्स हैं जो कि फिक्स्ड होते हैं, जो कि करने होते हैं, जब तक उसके खर्चे करने पे वो नहीं निकलेंगे, आरओआई नहीं आएगा, तब तक ऑब्वियसली आप उतनी ही लंबी लाइफ साइकिल रखोगे।
हाँ। अच्छा।
अब जैसे आईरेक, आईरेक आप सही कह रहे हो कि हर साल बेनिफिट पास ऑन होता है उसमें, लेकिन comparison between I-RECs and credits, the revenue in terms of credits, credits is more than I-REC.
हम्म।
सो अब वो आपके ऊपर है कि आप बेनिफिट जल्दी चाहते हो या बेनिफिट ज़्यादा चाहते हो, तो वो that is completely your call because it ultimately it is your project.
Yes. Correct, correct, correct. Uh, okay, after this, I would like to talk to you.
So in uh,
Yeah sure.
Yeah.
interest of time, I think uh, let us wind it up and some food for thought which I got and I feel like reciprocating and sharing. So definitely, I think since the uh, morning, there's a lot of talk about subsidies and the entire uh, pain that uh, you know it brings to the entire value chain. Uh, and जैसे सर ने बोला कि I think subsidy probably why should we not totally do away with the subsidies. I am completely of that thought process because uh, you know a lot of things that we are doing in life, it is like if you're buying an expensive phone or you are having this event in a five-star hotel, you are driving a luxury car or you're having a good house, ये सब चीज़ों के लिए कोई सब्सिडी नहीं है। सो वाई solar energy, मतलब कोई सबसे पहले पूछता है, बोलता है यार Solar है, इसको तो गवर्नमेंट को प्रमोट करना चाहिए, इसको सब्सिडी देनी चाहिए। And I always counter that कि क्यों गवर्नमेंट को प्रमोट करना चाहिए। It is our country, we should not ask for subsidy for solar. And we are somewhere contributing towards this movement of energy independence, towards clean air. So that is one thought that I like to bring. Manish ji ने सही बोला कि it's a commodity now and power always has been a commodity and इसके प्राइसेस बढ़ भी सकते हैं and it's now time that it इसको एक we should look at it as a clean source of energy and not as a cheap or an economical source of energy. Thirdly, very interesting, uh, conversations, uh, started with, uh, the talk of Himanshu ji, and carbon credits is something not very new. In fact, it is the oldest thing because of which this industry is there today. So it started with the Kyoto Pro- Protocol in 2002, which led to the boom of industry in Europe. And Germans started buying solar power, the DISCOM started buying solar power from the rooftops of German households at 40 euro cents in the year of 2004-2005, out of, out of after Kyoto Protocol. ये अलग बात है कि Kyoto Protocol 2012 में it got over, and because of that carbon markets vanished. And obviously there was this entire mega debate on clean energy, global warming, and that time, uh, as probably I, this is my guess, I mean, uh, because, uh, US was out of it, uh, during the Trump, uh, when Trump was the president. So that was a very, very, uh, slack time. But as soon as Democrats came into power and there was like consensus amongst world leaders, so it has come back into light. So it is coming as a big revenue. One more thing, lastly, which I like to say, and we're gonna have a, uh, talk by MD of Ajmer Vidyut Vitran Nigam Limited as well. So just after this, uh, discoms definitely also are praiseworthy in this entire this thing. Just solar cannot power your rooftop. So if discom is allowing us to put solar uh, net metering systems, definitely it is a hit to their revenue. I mean, and they're already, you know, suffering because of various political agendas. So we should appreciate discoms as well. With this thought, I, we have a very, very good video from Shri N.S. Nirvanji, MD of Ajmer Vidyut Vitran Nigam Limited. And I'd like to really thank him and uh, thanks, sir, for getting us this video. Uh, he could not come here in person, but he was kind enough to send his message for all of us. So let us watch that and then we'll uh, break for tea.
EQ magazine Suryacon में आने वाले सभी मेहमानों का मैं स्वागत करता हूं। solar rooftop में जैसे कि आपको पता है 55 मेगावाट का जो राजस्थान को टारगेट एमएनआरई ने दिया था, उसके टेंडर्स लगभग पूरे हो चुके हैं और इस पर तीनों डिस्कॉम अपने अपने टारगेट के हिसाब से उन्होंने अपना कार्य चालू कर दिया है। नेशनल डीबीटी स्कीम भी जैसा कि आपको मालूम है पैरेलल में चालू है, जिस पे काम हो रहा है और इन दोनों में जो उपभोक्ताओं को फ़ायदा होना है वो एक बहुत बड़ी बात है, जिसमें आप सभी उपस्थित लोगों से मैं ये चाहूँगा कि इस पर सभी लोग अपना विशेष ध्यान दें और हर घर Solar जो लगाने का अपना एक ध्येय है उसको अपन पूरा कर सकें। जैसा कि मैं आपको आगे और बताना चाह रहा हूँ कि पुष्कर और जैसलमेर इसको एमएनआरई द्वारा Solar सिटी बनाने का एक टारगेट दिया गया था आरआरईसीएल को, तो पुष्कर को पहले सेलेक्ट किया है इसके अंदर से। अगर हम चाहें इसमें सभी लोग मिलके, जैसे कि पुष्कर अजमेर डिस्कॉम के अंदर है, तो हम चाहते हैं कि इसको सब लोग मिलके और इस स्कीम को अपन आ, मतलब फैला सकें या कर सकें पूरे को, तो अपने लिए राजस्थान के लिए एक बहुत बड़ी चीज़ होगी कि राजस्थान में एक सिटी ऐसा बन जाएगा जो कि पूरा हंड्रेड परसेंट Solar से होगा। इसके अंदर रूफटॉप लगाने हैं अपने को, और उसके अलावा जो मेगावाट बचेगा उसको अपने को दो, दो मेगावाट या तीन मेगावाट जो भी बचता है उसके अलावा उसको अलग से हमें एक लैंड लेकर और रेस्को मोड पे देने का है। तो ये सारी कार्रवाई हम लोग करना चाह रहे हैं। तो आप सभी से उपस्थित लोगों से मेरी ये निवेदन रहेगा कि हम सब, सब लोग मिलके और इस Solar स्कीम, Solar जो अपनी वो है स्कीम, इसको अपन आगे बढ़ाएं और इसको पुष्कर को एक Solar सिटी बनाएं, जिसके वो अपने इसके ऊपर अपन गर्व कर पाएंगे कि अपना एक सिटी ऐसा बनेगा कि Solar सिटी बन जाए। धन्यवाद।
Uh, very interesting video from Mr. N.S. Nirvan. So with this, we have completed our first session. Now I will request Mr. Naval Kishore to distribute memento to all the panel members.